छब्बीस ग्यारह और पठानकोट के जो जो क्रिमिनल्स हैं उनको वो उनको, उनको वो प्रोसिक्यूट करें, सजा दिलवाएं। ये काम तो बहुत आसान है, पाकिस्तान को करने में क्या दिक्कत है, मुझे समझ ही में नहीं आती है यार। और हम तो आपको भी कल्चरली इंडियन कहते हैं, हम ये नहीं करें आप पॉलिटिकल छोड़ दीजिए, हम पाकिस्तान की पॉलिटिकल डिवीजन भारत से एक्सेप्ट करते हैं। हम कह रहे हैं कल्चरली क्यों अलग होना बाबा? कल्चरली आप लस्सी पी करके क्या बोलोगे कि यार ये पाकिस्तानी लस्सी है, इंडियन लस्सी लस्सी नहीं है, वो जहर है। भाई ये तो समझ ही नहीं आ रहा ना। आप अपने पॉलिटिकल रिश्ते तोड़ सकते हैं हमसे।
ठीक है।
चौधरी सरनेम का क्या कीजिएगा? चौधरी हमारे यहाँ पाए जाते हैं। चौधरी मैंने आज तक नहीं सुना किसी सेंट्रल एशिया का नाम चौधरी हो, किसी अरबिक का नाम मैंने चौधरी नहीं सुना है। ये तो हमने यही सुना है हमारे हरियाणा में और पंजाब में और इधर हिमाचल में चलते चौधरी हमारे यहाँ। अगर पाकिस्तान शोएब चौधरी है तो हंड्रेड परसेंट इंडियन चाहते कि यही हमारे इनके साथ दोस्ती हो, लेकिन अगर पाकिस्तानी हाफिज सईद है तो एक भी नहीं चाहेगा। पाकिस्तान कौन है ये तो बताइए हमें। शोएब चौधरी तो हमारा है, लेकिन क्या हाफिज सईद साहब को हम अपना कह लें? भारत में हिंदुओं में, यानी हमारी जो सभ्यता है, भारतीय लोगों की सभ्यता, उसमें शादी जो थी उसमें डिवोर्स का कॉन्सेप्ट नहीं था। दुल्हन की वो डोली आएगी और चिता जाएगी, ये कॉन्सेप्ट था, जन्म जन्मांतर के लिए था। लेकिन उन्नीस सौ छप्पन में जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने हिंदू मैरिजेस एक्ट को इंट्रोड्यूस किया और ये कह दिया आप उन्नीस सौ छप्पन से भारतीय जो है वो डिवोर्स भी दे सकेंगे आपस में शादी में। अब ये हमारी वैदिक लाइफस्टाइल में इंटरफेयर था, वेद में, क्योंकि शादी की रस्में वैदिक रस्में होती हैं। वे वेद बताता है कि तुम जो सात कसम लियोगे कभी एक दूसरे से अलग नहीं होगे, तो उन्होंने हमारी वैदिक परंपरा को, दसों हजार साल की वैदिक परंपरा को उन्होंने छेड़ दिया। तो अब
61 की 65 की वार की बात की जाए, 71 की बात की जाए, उसके बारे में क्या bataya जाता है ये मैं ऑडियंस को और आपको बताऊंगा। लेकिन पहले चाहूंगा कि आप मुझे बताएं कि आपको history के बारे में इंडिया की टेक्स्ट बुक में क्या bataya जाता है, खासतौर पे 65 की वार, 71 या इस तरीके से।
देखिए, ऑनेस्टली स्पीकिंग, जब मैं स्टूडेंट था यार तो मैं तो कुछ पढ़ा ही नहीं था, ये बहुत बड़ा इशू नहीं था, एक दो लाइन पैराग्राफ में कुछ आया होगा तो मेंशन होगा, हमें तो कुछ पता ही नहीं है कि मतलब ये इतना सिग्निफिकेंट चीज नहीं है कि हमारे यहाँ जोर दे करके एक चैप्टर लिख दें या उसके बारे में इतना बताएं। कहीं पासिंग रेफरेंस में होगा कि इंदिरा गांधी जी के बारे में बता रहा होगा तो हो गया कि भाई नाइनटीन सेवेंटी वॉर उनके उसमें हुआ था, हम जीत उत गए, बात खत्म हो गई। अब कोई अब ग्रेजुएशन में जाएगा और वो करेगा तो भले मतलब ग्रेजुएट स्टूडेंट है, वो history बीए कर रहा है या वो कर रहा है, वो ज्यादा डीप में पढ़ेगा। हमारे यहाँ इसको I don't know why war का तो कोई बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है ही नहीं, वो कोई बताते नहीं। हमारे यहाँ मेन इश्यूज होता है सोशो सोशल क्या डेवलपमेंट हुआ, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट क्या हुआ, पॉलिटिकल डेवलपमेंट क्या हुआ, क्लाइमेट का डेवलपमेंट क्या हुआ, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हमने क्या किया, इसरो कब बना, ये ये सब पे ज्यादा फोकस रहता है। कौन कौन से हमने नए इंस्टीट्यूशन बनाया, एम्स बनाया, आईटी बनाया, नैनो टेक्नोलॉजी के इंस्टीट्यूशन बनाया। These are things which are mainly taught.
ठीक,
ज्यादा ये वॉर और ये सब पे बहुत फोकस नहीं है।
शायद यही वजह है कि आज इंडिया जिस पोजीशन में है और आने वाले टाइम में जिस पोजीशन में जाने वाला है, शायद यही रीजन है कि जो आपके टेक्स्ट बुक हैं उनका कॉन्टेक्ट क्या है, उनके जो कॉन्टेक्ट हैं उनमें क्या चीजें हैं। जबकि पाकिस्तान की अगर बात करें तो यहाँ पे हमें 1965 के बारे में बताया जाता है कि जी हमने इंडिया को नाको चने चबवा दिए, 1971 में साजिश कर दी गई बांग्लादेश को हमारे टुकड़ा, हमारा दिल के टुकड़े को हमारे से अलहदा करने के लिए इंडिया ने साजिश की। ये चीजें हैं। अच्छा, अब ये चीज अगर बुक्स की बात करें या अपने हमारे जो टीचर्स हैं उनकी बात करें, विजन में शायद यही फर्क नजर आता है कि एक जगह पे अगर टेक्नोलॉजी के बारे में, एक जगह में अगर इकोनॉमी के बारे में बताया जा रहा है तो दूसरी साइड पे क्या बताया जा रहा है। अच्छा सर, अगर हम 1947 से पहले की बात करें तो उसमें तो डेफिनेटली बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कि अगर खासतौर पे हीरोज की बात करें, देखें मैं एज ए पाकिस्तानी ये समझता हूं और ओपनली इस चीज को एक्सेप्ट करता हूं कि वो तमाम लोग जिन्होंने 1947 से पहले खासतौर पे अगर बात की जाए, जिन्होंने गोरों से आजादी दिलवाने के लिए अपना किरदार अदा किया, चाहे वो हिंदू थे, चाहे वो सिख थे, चाहे वो मुस्लिम थे, वो सब मेरे हीरो हैं। लेकिन अगर आपकी बात करें, आपको क्या बताया जाता है, क्या जो पार्टीशन की से पहले की अगर बात करें तो गोरों से आजादी के लिए जो लोग मेन किरदार थे, अगर आप उनका कुछ मतलब बताना चाहें, मुस्लिम अगर खास तौर पे उनमें हो तो।
भाई हम हिंदू मुस्लिम में नहीं देखते ना, आपको समझना पड़ेगा शोएब। मैं किसी मुस्लिम से नहीं बात कर रहा हूँ, मैं शोएब चौधरी से बात कर रहा हूँ, बात खत्म है। वो एक इंडियन है, मेरे मेरे दृष्टिकोण से आप इंडियन है, आपके दृष्टिकोण से आप पाकिस्तानी हैं, आप हमारे कल्चरली आप आप एक ही भारत माँ के बेटे, हम भी आपको भारत माँ का बेटा ही मानते हैं। आप अपने आप आप आप, आप अपनी आइडेंटिटी को डिनाई करते हैं, हम आपका रिस्पेक्ट करते हैं, आप हमारा रिस्पेक्ट कीजिए। तो हमें नहीं लगता यार कि किसी को भी हिंदू मुस्लिम में क्या देखा जाए, भाई गॉड से रिलेशन पर्सनल होता है। अगर मान लीजिए आप मुझे कह रहे हैं कि मैं हिंदू हूं, आपको कैसे पता कि मैं हिंदू हूं? मेरे नाम से, मेरे मन में कौन सा भगवान चल रहा है आपको क्या पता? हो सकता है कि मैं भाई जीसस क्राइस्ट की पूजा कर रहा हूं और मैं यहाँ पे अपना किसी को नहीं बताना चाहता भाई कि कोई क्यों जाने मैं किसमें विश्वास करता हूँ, इससे आपका क्या लेना देना है? मैं मंदिर जाऊं, मैं चर्च चला जाऊं, मैं कल को मॉस्क चला जाऊं, ये तो मेरा पर्सनल मैटर है भाई। तो हम किसी को मुसलमान क्यों कहें? आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो हम दुनिया को ये नहीं दिखाना चाहते। और भाई फिर आप मेरा फ्रीडम ले लेंगे ना, आपने मुझे कह दिया अभिषेक मिश्रा जी हिंदू है, ले अरे भाई नहीं है, मान अपने आप को नहीं मानना चाहते, हम अपने आप को बुद्धिस्ट मान रहे हैं, फिर आप क्या करेंगे?
तो आप सामने वाले की जो उसकी गॉड से रिश्ता है उसको उसके ऊपर छोड़ देना, उसको डिटरमाइन करने दे। जब आप पहले ही कह देंगे कि ये आदमी मुस्लिम है तो उसका तो फ्रीडम चला गया ना। तो दूसरी बात कि हमारे यहाँ पे हमारी संस्कृति में हमें ये नहीं सिखाया गया कौन हिंदू है कौन किसका धर्म क्या है।
ठीक,
हमारे यहाँ पहले ही कह दिया गया एकम सत बहुधा विप्राह वदंती, सत्य एक है, उसको बताने वाले विद्वान जन कई तरीकों से बताते हैं। तो जहां दूसरी थ्योरियों, जो दूसरे आप अगर विजडम को देखें, दूसरे जो इसी चीज को कहते हैं, वो कहते हैं भैया हम बेस्ट हैं, हम सही हैं और तुम सब गलत हो। हमारे यहाँ यह कहा गया भाई सब सही है, तुम भी सही हम भी सही। तो एकम सत बहुधा विप्राह वदंती को मानने वाला कभी भी किसी को हिंदू मुसलमान की दृष्टि से नहीं देखता, हम नहीं देखते। और, और, और हमसे कोई अगर पूछना भी चाहता है तो हम कहते हैं भैया हम नहीं जाते, भारतीय है वो, भारत में पैदा हुआ आदमी भारतीय है, वो किसको मानता है किसको नहीं, मेरा कोई लेना देना नहीं है। वो बकरीद मनाता है बहुत बढ़िया, दिवाली मनाता है बहुत बढ़िया, कुछ नहीं मनाता है तो और वो भी बहुत बढ़िया, उसकी इच्छा है, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ पे अगर आप कहें कोई कोई मुस्लिम था कि नहीं था, कौन मुस्लिम ने भारत को तोड़वाया, जो मुस्लिम थे उन्होंने भारत से अपने आप को वो करवा लिया। जो मुस्लिम नहीं बने, जो रिलीजन को पर्सनल रखे, वो भारत में रहे, उन्होंने भारत को अपना माना। आज भी वो है, जो मुस्लिम बनेगा वो भारत से नफरत करने लगेगा, वो भारत को नहीं पसंद करेगा, क्योंकि भाई वो तो शिरक करने वाले लोग हो जाएंगे, उनके साथ रहेंगे ना। तो मुस्लिम बनने का मतलब हमारे यहाँ ये कि हम सब मिलके रहते हैं, हम भारतीय रहते हैं, और इसलिए हम भारतीय ही बनाने पे जोर देते हैं। आप समझिए मेरी बात को, आप पैदा हो गए भारत की धरती पे, आप भारत हो गए। अब ना तो भारत की गवर्नमेंट का ये काम है कि वो पूछे क्या धर्म है आपका, और ना तो भारत की समाज का ये काम है वो पूछे कि आपका क्या धर्म है, वो पर्सनल मैटर हो गया। तो हम नहीं जानते कि कितने मुसलमान थे, कितने मुसलमानों ने पार्टिसिपेट किया। अब इसका मतलब फिर हम कहें कितने जैन थे, कितने बुद्ध थे, कितने पारसी थे, हम तो इसी में लग जाएंगे सारी जिंदगी में। तो वो हमारा हमारा अप्रोच नहीं है। हम इंसानियत को देखते हैं, हम मानवता की बात करते हैं, भारत की बात, मानवता की बात। अच्छा, दूसरी बात क्या ले, आपने कहा कि आजादी की लड़ाई में, अच्छा ये मानिए आज पाकिस्तान को आप बहुत प्यार करते हैं, मुझे पता है आप एक बहुत प्राउड पाकिस्तानी हैं। मैं पाकिस्तान पे हमला कर दूं और बोलूं कि आज से पाकिस्तान में मस्जिदें नहीं होंगी, आजानें नहीं दी जाएंगी, सिर्फ घंटी बजेंगी मंदिर की या चर्च की, तो आपको कैसा लगेगा?
डेफिनेट
आपको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा?
डेफिनेटली मेरी आजादी को जब छीना जाएगा तो बुरा ही लगेगा।
तो हमारी आजादी अंग्रेजों ने पहले नहीं छीनी, हमारी आजादी हर उस आदमी ने छीनी आकर के जिसने कहा घंटी बंद कर दो, मंदिरों को तोड़ो, यहाँ पे दूसरी चीजों को लाओ और इन लोगों को इनके विश्वास की वजह से खत्म करो, यहां से इस बिलीफ को। हमारी आजादी ब्रिटिशर्स ने नहीं छीनी है भाई, ब्रिटिशर्स से पहले हमारी आजादी छीन ली गई। हम कहते हैं भारत में जो भी बाहर की सभ्यता लेके आया और हमारी सभ्यता से बिना मिले, वो अगर हमारी सभ्यता का उसने नुकसान किया, उस पर अटैक किया, उसको बदलने की कोशिश की, उसको खत्म करने की कोशिश की, वो आक्रांता है, वो इन्वेडर है, वो हम में से नहीं है। बाहर के पारसी भी आए हमारे में, जब इस्लाम आया आपका ईरान में तो पारसीज भाग के इंडिया में आए, जोरोस्ट्रियन, वो आज हमारी हमारी जो डाइवर्सिटी है उसका पार्ट है। हमारी जो भारत की टोटल वेल्थ है, जो प्राइवेट वेल्थ है, उसमें वन फोर्थ वेल्थ एक कंपनी के पास है, उसका नाम है टाटा, और वो महोदय पारसी हैं। कोई उनसे नहीं पूछता कि आपका धर्म क्या है और ये तो पारसियों के इतना अमीर कैसे, इसकी इसका घर हड़प लो। बंबई का सबसे महंगा घर 175 करोड़ का वो भाई साहब उनका है, और वो आदमी से कोई नहीं पूछता कि भाई तुम पारसी हो और तुमने, भाई वो अपने आप को इंडियन कहते हैं, बात खत्म। वो पारसी हैं नहीं है क्या है, ये उनका पर्सनल मैटर है भाई। वो इंडियन कहते हैं अपने आप को कि मैं इस धरती, भारत का मतलब भारत की धरती, भारत का मतलब आपका कोई भगवान नहीं है भारत, भारत धरती का नाम है। तो भारतीय धरती से जुड़ने वाले लोग हैं, अपनी मिट्टी से जुड़ने वाले लोग हैं, और ऊपर वो आकाश में किससे जुड़ रहे हैं वो उनकी मर्जी, हमें उससे मतलब नहीं है। वो अपने जड़ों से जुड़े हैं, जड़ से जुड़ने के बाद पेड़ कहाँ ऊपर कितना जाता है, किससे जुड़ जाता है, वो पेड़ की मर्जी है भाई, हम उसमें क्यों देखने जाए। तो शोएब जी, हमने आपको बताया, जैसे आपने कहा कि सर अगर आप हमारे यहाँ आकर के हमारी लाइफस्टाइल को अटैक करें, अब हम आपको इसलिए मारे कि आप मुसलमान हैं तो आप कहेंगे ना इस्लामोफोबिया है, ये तो मुस्लिमों से नफरत करते हैं। तो कोई अगर हमें आपके इसलिए मारे कि हम अपनी जो हमारी जो पूजा पद्धति है वो उसको गलत समझते हैं, तो हम उसको अपना तो नहीं मान सकते शोएब जी ना, आप समझ रहे हैं मेरी बात को। कोई आके हमारे हमारी इबादत गाहों को तोड़े और वो कहे कि तुम गलत कर रहे हो, अरे भाई तुमको मानना है तुम गलत कर रहे हो, हमें क्यों बता रहे हो कि हम गलत कर रहे हैं, ठीक है ना।
डेफिनेटली।
तो हम उसको अपना कैसे मान लेंगे? किस कौन सा ऐसा इतिहास है जिसमें जो आक्रांता है, जिसने लोगों को मारा है, उसका इतिहास जो है वो मार खाने वालों का इतिहास बना दिया गया हो? भाई हिटलर ने भी जर्मनी को जोड़ा था, थर्ड राइक से जोड़ा, उसने ऑस्ट्रिया मिला लिया था, चेकोस्लोवाकिया मिला लिया था, पोलैंड मिला लिया था। पोलैंड के लोगों से बोलिए कि जर्मन तो तुम तो जर्मन हो और जर्मनी के लोग तुम्हारा, हिटलर तुम्हारा बड़ा फेमस है। अगर पोलैंड में जाके आप आप हिटलर की तारीफ करेंगे तो उनके लोगों को दुख नहीं होगा। तो देखिए, हमने जो कहा हमारी धरती पे आप कोई भी आए, हमने तो कभी नहीं कहा कि आपका इबादत का तरीका गलत है। हमसे लोग कहते हैं आप इस्लामोफोबिक बातें करते हैं, मैंने कहा भाई हम लोग कैसे कह देंगे, हम तो कह रहे हैं सब सही है, हम तो खुद भी इस्लाम में विश्वास रखने वाले लोग हैं। वो तो आप जो भाई जब हमने कहा कि एकम सत बहुधा विप्रा वदंती, तो उसमें पैगंबर साहब भी आ गए, उसमें किसी और के देवी देवता भी आ गए, उसमें लॉर्ड जीसस क्राइस्ट भी आ गए, सब आ गए उसमें। वो तो सामने वाला कहता है कि भाई हमको मान रहे हो बाकी सब बंद कर दो, यहाँ दिक्कत हो जाती है। हम सबको मानते हैं, हम प्रॉफिट की भी उतनी ही एहतराम करते हैं जितना एहतराम हम अपने प्रभु श्री राम का करते हैं। हमें किसी से कोई गुरेज नहीं है, हम अपनी history को प्रिजर्व करने वाले लोग हैं। बस हमारी कहानी हमारी मिट्टी की कहानी है, हमारी कहानी हमारे जो हमारे यहाँ गॉड का कॉन्सेप्ट भी दूसरे तरीके का है, तो उसी मिट्टी की वजह से हम आपको अपना भाई समझते हैं, हम आपसे कल्चरली जुड़े हुए हैं। आप तुर्की में जाके गले पड़ते हैं और हमसे नफरत करते हैं क्योंकि हम गले लगाते हैं। एक पाकिस्तानी हमसे ये कहते हैं यार हमें इंडियन ना कहा करो यार, तुम इंडियन कहते हो हमें बड़ा बुरा लगता है, लेकिन वो अर्तुगरल देख रहा है, वो अपना सऊदी अरेबिया से अपना, वो अरबी कपड़े पहन रहा है, अरबी अपने आप को दिखाने पे तुला हुआ है। लेकिन अगर हम उसको कहते हैं कि भाई तुम हमारे ही हिस्सा हो, तो वो कहते हैं यार ये ना कहो यार, ये से हमें कष्ट होता है यार, हमको दुख लगता है, हम तुमसे अलग हो चुके हैं।
बिल्कुल,
भाई घर का विभाजन होता है।
इसकी एक एग्जांपल ये भी है कि पाकिस्तान के बहुत से ऐसे सड़, बहुत सी ऐसी सड़कें हैं जहां पे बड़े बड़े फ्लैग लगे हैं तुर्की के, जहां पे बड़े बड़े फ्लैग लगे हैं इवन चाइना के।
अब
और मेरा पाकिस्तान के पॉलिटिशियन से, मेरा पाकिस्तान की पब्लिक से ये सवाल है कि क्या पाकिस्तान की कोई ऐसी सड़क है जहां पे कहीं इंडिया का फ्लैग लगा हो? इसका मतलब है कहीं ना कहीं हम माइंड में ये चीज रखते हैं कि भाई वो हमारे से, हम नफरत को कहीं ना कहीं इन चीजों में देखते हैं। अच्छा, आपने बड़ी जबरदस्त सर बात की, आपने ये बोला कि जो अपनी मिट्टी से जुड़ा होगा, जो अपनी history से जुड़ा होगा, जो अपनी जड़ जिसकी मजबूत होगी, दरख्त उतना ही तनावर होगा। पाकिस्तान शायद इसी वजह से अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस का पाकिस्तान मतलब सामना कर रहा है। इकॉनमी के हवाले से तो हम क्राइसिस का सामना कर ही रहे हैं और इसके अलावा बहुत से क्राइसिस हैं, लेकिन आइडेंटिटी क्राइसिस भी शायद इसी की एक रीजन है।
इसी क्राइसिस की वजह से बाकी क्राइसिस आ रही है, क्योंकि बाकी क्राइसिस का सोर्स ये है, जड़ ये है। आप इकोनॉमी में फोकस नहीं, जैसे जब आप हमने जब इकोनॉमी शुरू की ना पोस्ट इंडिपेंडेंस, सबसे पहले लैंड रिफॉर्म किया, फिर उसके बाद हमने सोशल रिफॉर्म किए, फिर हमने उसके बाद जो है कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म किए, हमने चीजों को बदला। आप क्या जब आप बदलने जाते थे आपको रोक दिया जाता था किसी चीज के बहाने। लैंड रिफॉर्म किया तो लोग चले गए, बोले नहीं शरिया में जो है लैंड रिफॉर्म नहीं हो सकता, जमींदारों की वैलिडिटी है। तो आप जब जब अपनी आइडेंटिटी आपने कुछ करने की कोशिश की, आपकी मिट्टी से अगर आप जुड़े होते तो आपको दिक्कत नहीं होती। क्योंकि आपने ना जब आपने डिवीजन किया तो आपने कहा इंडिपेंडेंस, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट से हम अलग हो गए, आप कहे हम चौदह अगस्त को आजाद हो गए, ठीक है चलिए भाई आप चौदह अगस्त को आजाद हुए, किस चीज से आजाद हुए आप? उस आजादी का मतलब आप सिर्फ ब्रिटिशर से आजाद हुए, वो फैक्चुअली गलत है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने तो आपको सपोर्ट किया, क्योंकि आपने 1945 या 6 में आप जिन्ना साहब ने डायरेक्ट एक्शन डे कहा, उन्होंने कहा अगर हमें पाकिस्तान नहीं मिलेगा, वो पाकिस्तान ब्रिटिशर से नहीं मांग रहे थे, ब्रिटिशर्स तो डिवाइड करने के लिए तैयार बैठे थे, वो पाकिस्तान तो मांग रहे थे इंडियन से, उन्होंने कहा मुसलमानों को अलग जगह दो। तो आप अपनी जड़ तब से खोद रहे थे। आपका भाई मुसलमान होने का हिंदुस्तानी होने से क्या लेना देना है? क्या एक हिंदुस्तानी मुसलमान नहीं हो सकता? क्या भारत में रहने वाला व्यक्ति मुसलमान नहीं हो सकता? क्या अमेरिका में कोई मुसलमान नहीं हो सकता? पोलैंड में कोई मुसलमान नहीं हो सकता? जर्मनी में कोई मुसलमान नहीं हो सकता? मुसलमान होने के लिए क्या ये जरूरी है कि उसका अपना वो, वो लैंड हो? भारत इस्लामिक लैंड नहीं है, भारत एक हिंदुओं का लैंड है। भाई आप कजाकिस्तान, मैं ना सेंट्रल सेंट्रल एशिया में भी रहा हूं और यूरोप में भी रहा हूं। मैं कजाकिस्तान गया, मेरी दोस्त ने बोला यहाँ पे सत्तर परसेंट से पचहत्तर परसेंट लोग मुसलमान हैं, मगर ये कजाक लैंड है। और अभी मैं आपको कजाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन कहिएगा, शोएब भाई तो मैं आपको पढ़ के दो मिनट में सुना दूंगा कि भाई ये जो कजाकिस्तान के लोग हैं वो अपने बारे में क्या कहते हैं। वो वो जबकि 70 टू 75 परसेंट पॉपुलेशन उनकी मुसलमान है। सुनिए उनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, the constitution of Kazakhstan. We the people of Kazakhstan united by a common historic fate creating a state on the indigenous Kazakh land. जरा आप मुझे ये बताइए पाकिस्तान का इंडिजीनियस कौन है? पाकिस्तान के इंडिजीनियस लोग कौन हैं? वो आपको मैं टर्की का भी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ के सुना देता हूं, चूंकि भाई चले हम लोग तो गलत है, आप तुर्की से सीख ले।
बिल्कुल
आप तुर्की का कॉन्स्टिट्यूशन, आप इजिप्ट का कहेंगे, मैं इजिप्ट का कॉन्स्टिट्यूशन आपको सुना दूंगा।
ऐसा ही है। देखें ये बिल्कुल ये सब चीजें हैं।
टर्की का
देखें आपसे बात करने का मकसद ही ये है कि चाहे दस लोग हमें सुने, बीस लोग सुने या सौ लोग सुने, कहीं ना कहीं जो हमारी history है वो history जिसे हम खो चुके हैं, जिसे मानने को तैयार नहीं है, इवन अगर वो बताई जाती है तो शायद हमें गुस्सा आता है कि भाई ये तो हमारी history है ही नहीं, तो उस history के साथ हम जुड़े। मैं पर्सनली ये समझता हूँ जब तक हम अपने पास्ट को, जब तक हम, मैं ये कहता हूँ जब तक हम सच को एक्सेप्ट नहीं कर लेते तब तक हम बेहतरी की तरफ नहीं जा सकते। सर history के हवाले से बात की, डेफिनेटली बहुत इंस्पायरिंग बात की आपने, बहुत सी ऐसी बातें की जो कि शायद पहले मैं नहीं जानता था। अब अगर हम बात करते हैं इंडिया और यूएस के रिलेशंस को लेके, अगर अभी फ्यूचर में जो रिलेशन होने वाले हैं और प्रेजेंट में जो आजकल खबरें चल रही हैं, उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट दी कि भाई पाकिस्तान के हवाले से कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है इसको कंट्रोल किया जाए, अदरवाइज अब बातें ये भी चल रही हैं एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में दोबारा भी जा सकता है, अल्लाह ना करे ऐसा हो। लेकिन आप एज ए लॉयर, आप एज ए एक एनालिस्ट क्या इस चीज को कैसे देखते हैं?
नहीं, ये देखिए मैंने वो जो ज्वाइंट स्टेटमेंट का पैराग्राफ नंबर थर्टी टू है जिसकी आप बात कर रहे हैं, वहां पे ये नहीं लिखा है कि हम इनको डालेंगे, उसमें चार चीजें डिमांड,
नहीं, खबर ऐसी चल रही है पाकिस्तान में इवन खबर चल रही है।
वो जो जिन लोगों ने पढ़ा है उसको पढ़ के कुछ और वो हवा बना रहे हैं, वो एग्जैक्टली ऐसा है नहीं, वो कोई डालने की बात नहीं हो रही है। उन्होंने ये अगर आप कहेंगे तो मैं आपको वो भी पढ़ के सुना दूंगा जिस जहां पे ये बात लिखी गई है, जिस, जिसका जिसका आप लोग हवाला दे रहे हैं, वहां ये बात नहीं लिखी है। उसके पैराग्राफ नंबर थर्टी टू को अगर आप पढ़ेंगे ना तो उस थर्टी टू में सिर्फ इतना लिखा है कि भाई पाकिस्तान को चार चीजें करनी है। वो चार चीजें क्या है? नंबर वन कि टेररिज्म को, लीजिए मैं पढ़ ही देता हूं, ये जो जो जहां से ये न्यूज बन रही है, the United States and India stand together to counter global terrorism and unequivocally condemn terrorism and violent extremism in all its forms and manifestation. President Biden and Prime Minister Modi reiterated the call for concerted action against all UN listed terrorist groups, including Al-Qaeda, ISIS, Daesh, Lashkar-e-Taiba, Jaish-e-Mohammed and Hizbul Mujahideen. They strongly condemned cross-border terrorism, the use of terrorist proxies, and called on Pakistan to take immediate action to ensure that no territory under its control is used for launching terrorist attacks. They called for the perpetrators of 26/11 and Mumbai and Pathankot attacks to be brought to justice. They noted that with the blah, blah, blah. जो ये जो आपका पॉइंट है वो यहाँ है। They welcome the cooperation between our two governments on counter terrorism designation and homeland security cooperation, including in intelligence sharing and law enforcement cooperation, and called upon the Financial Action Task Force FATF to undertake further work identifying how to improve global implementation of its standards to combat terrorism and money laundering.
अच्छा,
ये है, उन्होंने कहा कि हम एफएटीएफ को मजबूत करेंगे सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, सारी दुनिया के लिए, कि वो मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को कंट्रोल करे। लोगों ने इसको ये हवा बना दी कि डाल देंगे डाल देंगे। That's not the news.
जबरदस्त। अच्छा, इसमें एक चीज ये भी शायद कही गई है कि इंडिया और यूएस के साथ मिलके आप काउंटर टेररिज्म के ऊपर काम कर सकते हैं, आप जो उनसे मतलब इस तरीके से, लेकिन हमें यहाँ पे ये क्यों बता दिया गया या कह दिया गया कि जी ये पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया जा रहा है कि टेररिज्म के हवाले से पाकिस्तान के ऊपर, जबकि जो आपने बोला है उसमें तो एक लाइन ये भी है कि भाई मिलके काम करते हैं।
Yes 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 बिल्कुल है। नहीं, चूंकि पाकिस्तान का नाम लेके ये कहा गया है कि वो अपनी जमीन किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट में न यूज करे, और 26/11 और पठानकोट के जो जो क्रिमिनल्स हैं उनको वो उनको, उनको वो प्रोसिक्यूट करे, सजा दिलवाए। ये काम तो बहुत आसान है, पाकिस्तान को करने में क्या दिक्कत है, मुझे समझ ही में नहीं आती है यार। ये तो कोई भी भाई, कोई भी किसी को भी मारा हो वो तो हत्यारा है इंसानियत का, आप उसको प्रोसिक्यूट करें। ऐसे लोगों का समाज में क्या स्थान है? कोई स्थान नहीं है। तो ये पाकिस्तान के अगेंस्ट में तो बात की नहीं गई है, वो तो पाकिस्तान से कह रहे कोऑपरेट कीजिए, हमारे साथ ज्वाइन हो जाइए। अगर आपका ये कहना है कि नहीं हम टेररिज्म करेंगे और आप हमको टेररिज्म करने से रोक रहे हो इसलिए आप हमारे अगेंस्ट में हो, तो बात ही नहीं है। वो तो कह रहे हैं आप क्या टेररिस्ट हैं, उन पर एक्शन लीजिए और हमारे साथ खड़े हो जाइए। आप कह रहे नहीं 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 हम टेररिज्म करते रहेंगे, हम आपके साथ नहीं खड़े होंगे। आपको तो कहना चाहिए we welcome this statement because we are fighting against terrorism and we don't support terrorism in all its form and manifestation. खत्म है, आप अमेरिका और इंडिया के साथ खड़े हो गए।
हाँ बिल्कुल, बल्कि आप अपने आप को ये कहें, हम ये कहें कि भाई हम अमेरिका और इंडिया के साथ खड़े हैं ये टेररिज्म को खत्म करने के लिए, और आप ऐसे इस तरीके से हमारा एक बड़ा अच्छा ग्रुप बन सकता है। मतलब यह है कि इस मामले में एक हम मिलके काम कर सकते हैं, लेकिन शायद कुछ लोग करना नहीं चाहते, जिसकी वजह से ये स्टेटमेंट सामने आती है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, इंडिया का मिशन मून के बारे में आजकल खबर चल रही है कि जी दोबारा से रेडी है मिशन मून के लिए इंडिया, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? जब पहले एक दफा मिशन किया गया उसके ऊपर जब थोड़ा सा इंडिया में जो खबर चली और फिर पाकिस्तान में उसके ऊपर ये कहा गया जी देखें वो मून पे जाने के लिए गए हैं लेकिन नाकाम हो गए हैं, बड़ी मीम्स वगैरह बनाई गई, आप भी इस चीज से वाकिफ होंगे। अब इंडिया बहुत तेजी से अपने मिशन पूरे करता नजर आ रहा है, इवन इंडिया और यूएस मिलके ये चीजें करते नजर आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, आर्टेमिस एकॉर्ड साइन हुआ है जो इंडिया और यूएस मिलकर के स्पेस एकॉर्ड करेंगे वो under the outer space treaty of 1962। देखिए ऐसा है शोएब, अगर आप अपने आप को पंजाबी मानते हैं, लस्सी पीते हैं आप? दिन में कितनी बार लस्सी पी लेते हैं आप, एक या दो बार?
जब अपना विलेज में होता हूँ, अपने घर में होता हूँ फिर तो डेली पीता हूँ, अदरवाइज अदरवाइज लाहौर, हाँ लाहौर में होता हूँ तो मोस्टली फिर मतलब जब कभी कहीं से आए या कभी हम स्पेशल नाश्ते के लिए जाते हैं किसी मार्केट में तो फिर लस्सी पीते हैं, अदरवाइज इतना नहीं पी जाती।
या चलें घर में होते हैं, घर में, अच्छा खैर चल, तो मगर लस्सी है ना, अब लस्सी इंडियन है पाकिस्तानी है कैसे डिटरमाइन होगा बताइए?
<laughs>
उन्नीस सौ सैंतालीस तक इंडियन थी, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तानी हो गई। <laughs> लस्सी तो हम लोगों की है ना। तो देखिए ऐसा है चौधरी साहब कि इसरो भी आपका ये मानने की बात है ना, लाल किला और ताजमहल हिंदुस्तान में आप उसको अपना मानते हैं ना, आप सिर्फ मुगलों से जुड़ रहे हैं भाई।
बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
आपके सारे जो बड़े बड़े विद्वान हैं, मैंने सुना है वो कह रहे हैं भाई हमने ताजमहल बनाया, हमने लाल किला बनाया, मान लेते हैं बहुत बढ़िया बात है, लाल किला और ताजमहल से बढ़िया कुछ बना ही नहीं आज तक जीवन में, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, बहुत बढ़िया है। अगर मानने की बात है, मुगलों को मान रहे हैं, सेंट्रल एशिया से आए आपको तो वो आपकी ना लैंग्वेज है, ना आपका वहां पे लेना देना है, ना वो आपको वीजा देते हैं। हम आपको कह रहे हैं आप हमारे हो, अगर आप मान लो तो इसरो की सक्सेस आपकी सक्सेस हो, ठीक है ना।
वो हो हो।
क्योंकि देखिए वो तो हो रहा होगा किसी साउथ इंडिया के किसी पार्ट में, मैं तो नॉर्थ इंडिया हिंदी स्पीकिंग वाला हूं, मेरा क्या लेना देना है भाई, लेकिन मानने से होता है ना। तो आपसे हम ये क्या कह रहे हैं शोएब जी, हम तो पाकिस्तान के लोगों से हाथ जोड़ के ये विनम्र निवेदन कर रहे हैं कि भाई ताजमहल आपका, लाल किला आपका, तो हमारे दूसरों चीज को भी तो अपना लीजिए, हम तो उसको भी अपनाइए, बाकी उसको अपनाने के लिए बाकियों को क्या छोड़ना जरूरी है, हमें भी अपना लीजिए। हमारे जो पुराने तंजावुर के बड़े बड़े जो आर्किटेक्चर है वो मंदिर थे, अब क्या करें उस समय वही सब बनते थे। हम्पी की जो हमारी सिविलाइजेशन है या ये मोहनजोदाड़ो में जो है वो सब आप ही का अपना के तो देखें। सिर्फ लाल लाल किला और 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 उसको देख, कोई भी पाकिस्तानी बोलता है मैं आऊंगा लाल किला देखने जाऊंगा या सॉरी ताजमहल देखने जाऊंगा, भाई और जगह भी तो देख लें, वो भी आप ही के पूर्वज थे, वो भी आप ही के ही मिट्टी के लोग थे। तो जब आप टर्की के दुख में शामिल होते हैं और टर्की के खुशियों में शामिल होते हैं, आपको अच्छा लगता है, भले वो तुर्क हों, और तुगरल से आपको खुशी होती है। उसी तरीके से अगर आप जुड़ जाएंगे, खाली अपनी मिट्टी से जुड़ जाएंगे, तो ये नहीं कहेंगे कि आपका इसरो, फिर आप ये कहेंगे हमारा इसरो, और आपको भी उतनी ही खुशी होगी जितनी खुशी हमें होगी। वरना हमारा क्या लेना देना, कोई साइंटिस्ट होगा भाई मेरा ना रिलेटिव है ना मैं जानता हूं उसको। बात तो कलेक्टिव आइडेंटिटी की है ना कि हम अपने आप को इंडियन कह रहे हैं तो हम खुश।